गुड मॉर्निंग स्टुडेंट टोडे इस यूर टॉपिक मॉडाल से एंग गोईंग तो टीच यू कंटिनुसली दा यूज अफ मॉडाल लेट्स दिसकूस इट फिर्स्टी विल इस फूचर फॉर्म विल इस ओल्वे इस ओल्वे इस ओल्वे एंड वी यहां पर कुछ अपने के लिए जो हमारा डेर होता है जो स्ट्रॉंग डेर होता है त्रेट किसी को ड्राना वार्निंग देना किसी को डिजायर हमारी इच्छा और प्रामिस किसी से वादा करना देर और और सम एक्जेंपल्स तो एक्स्प्रस्ट दे यूज ऑफ विल यहां पर उनकी डिज है कि वो उन्हें मार देंगी I'll kill you third example is I will arrest you यह उन्होंने warning दी है that means there is there would be a police inspector जो कि criminal को warning दे रहा है कि अगर वो कुछ भी गल्त करेगा तो वो से arrest कर लेगा your fourth example is I will definitely help you to remove your glossophobia glossophobia means that is also a fear public speaking fear जो लोग publicly बोलने के लिए डरते हैं उसे glossophobia बोला जाता है कि उन्होंने promise किया कि वो definitely उनकी help करेंगे उनके glossophobia को remove करने के लिए there is also an important condition to use the will will you plus please is used to express a request or an invitation एक request और invitation को express करने के लिए will को एक different form में use किया जाता है will you plus please use होगा यहां पर will you please make a cup of tea for me क्या आप मेरे लिए एक चाई का cup बना सकते हो यहां पर उन्होंने क्या किया है एक request की है will you like to join my club क्या आप हमारा club join करना पसंद करोगे please that means यहां पर उन्हें अपना club join करने के लिए एक invitation दिया है will is used in negative form as will not or want यहां पर will है जो negative form में use किया जाता है उसे will not या फिर want के तरीके से use किया जाता है and your sixth modal is would use of would would is the past form of will but the uses of would is different from the use of will would is the past form of will and it is used to express polite request यहां पर यह भी request को express करने के लिए use किया जाता है but there is also some conditions to use will और यहां पर polite request को use करने के लिए would use किया जाता है polite offer देना किसी के किसी से permission मांग ली politely past happening to no intention की किसी के किसी की काम को लेकर क्या intentions है वो किसी के काम को लेकर क्या सोचता है other wishes etc would not is used in the negative form negative form में would को हम वो not की तरीके से use कर सकते है okay there is also some examples of what your first example is would you like to take the क्या आप चाहिए लेना पसंद करोगे यहां पे उन्होंने एक request की है वो भी politely would I borrow your notebook क्या मैं आपकी notebook को borrow कर सकता हूं यहां पे भी उन्होंने एक polite request की है किसी से उनकी notebook borrow करने के लिए उदार मांगने के लिए would he like would he likes to celebrate his birthday क्या वो अपना birthday celebrate करना पसंद करेगा किसी और की wishes को उन्होंने पुचा है क्या वो उसे करना पसंद करेगा मतलब उन्हें कुछ नहीं पता कि वो करना पसंद करेगा है नहीं बट सिफ उन्होंने उसकी wish को express किया है यहां पे जो विल था विल इस अलसो फूचर फॉचर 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 नहीं जो विल था दा इस यूसद विद आ ए अ इंड या न दे शैलल इस चैन पसे यूओ ए जूइन आश्चर फॉचर फॉचर फ्रशन ही-ज़ग आग निए फॉचर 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 दमूर जियक से 457 इंस के केविविश पॉर मिस किंश्वा T की बात करना या फिर कोई लीगल नौटिस को एक्स्प्रेस करना पॉपोजल डिटर्मिनेशन एट सेक्टरा फॉर गजैंपल ही शाल नौट अटेंड दा क्लास उन्होंने ओडर दिया है कि वह क्लास को अटेंड नहीं करेगा द्यू तुम स्पेसिफिक रीजन्स और अनदर कि वज़े से वह क्लास को अटेंड नहीं करेगा यह किसी टीचर ने स्टूनेंट को और दिया है दा प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया शाल बे इलेक्टर फॉर फाइव इयर्स एवरिवन नोस देट प्रेजिडेंट ऑफ जो इंडिया को जो प्रेजिडेंट होता है वह अपने ब्रदर की हेल्प करेगी ताकि वह एक्जैम में हायर मार्क्स गेट कर सकें यह फोर्थ एक्जैम्पल इस ही शैल बे पुनिश्ट इफ ही डज नॉट ही इफ ही डज एनी इलेगल वर्क अगर वह कोई भी इलेगल वर्क करेगा तो उसे पुनिश्ट किया जाएगा यह एक्ट मुडाल इस यूज आपको शुड को कैसे यूज करना है शुट को यूज करने का बहुत एज़ी वे अंड हम अपनी नॉर्मल लाइफ में भी शुड को बहुत वेज से यूज करते हैं शुड is the past form of shell जैसे कि as like wood is the past form of will there is similar शुड is the past form of shell it is used to express advice, suggestion, duty, probability, expectation, condition, after list there are also some condition when we used should but after list हमने शुड को यूज किया है duty जो I think that we have already studied in your later classes that आप शुड यूज करते हो duty के लिए you should do that you should not do that आप को ये करना चाहिए ये नहीं करना चाहिए किसी भी किसी को advice देनी को अच्छी suggestion देनी उसके लिए शुड यूज किया जाता है शुड नॉट और शुड नॉट और शुड नॉट और शुड नॉट और शुड इस यूज इन नेक्टिव संटेंस there is some examples to express the should we should take nutritious food यहां पर किसी ने ड्वाइज दी है ये ड्वाइज एक डॉक्टर की तरफ से लोगों को भी हो सकती है या किसी भी तरिके से हो सकती है we should take nutritious food हमें nutritious food ही लेनी चाहिए you should opt non-medical stream for your higher study as you have good knowledge in math यहां पर किसी ने किसी से suggestion मांगा हो या किसी ने किसी से को suggestion दिया हो that means कि आपको करना चाहिए opt means choose करना चाहिए that is the synonym of choose कि आपको non-medical stream को choose करना चाहिए आपकी higher study के लिए because आपके पास math में बहुत अच्छी knowledge है you should respect your teachers you should respect your elders that is the type of duty जो कि हम duty के तरिके से should को use करते है your next example is if she is working hard she should obtain good marks यहां पर condition दी गई है अगर वो hard work कर रही है that means condition है अगर वो कर रही है तब वो marks है उसे get करने चाहिए अगर वो कर रही है तो उसे marks भी get करने चाहिए your next condition is walk carefully least you should fall down आपको carefully walk करने चाहिए नहीं तो आप गिर जाओगे that means there is also a condition and here we use least he should be in the class नहीं यहां पर probability दी गई है they are not sure that he is in the class और नॉट यहां पर उन्होंने बोला है कि वो हो सकता है होना चाहिए उसी class में but यहां पर probability है they are not sure about that your next model is use of must must refers to insisting on something किसी को किसी चीज के लिए insist करना that means किसी को किसी चीज के लिए convince करना किसी इंसान के लिए किसी भी चीज के लिए convince करना it is used to express compulsion कि आपको यह काम करना ही होगा necessity जो की बहुत ज़्यादा जरूरी है obligation किसी काम को लेकर कि उनकी यह obligation है here is this possibility that means आपके पास जो inexilable होनी चाहिए यह आपकी बात अगर वो sure नहीं है that means there is a possibility inexilable possibility होनी चाहिए that means वो काम इस तरीके से होना चाहिए कि हो सकते है कि वो पूरा ही हो जाए या फिर हो सकते है कि वो जिस बात के बारे में बोल रहे हो वो बात सच है पर यहां पर possibility है वो inexilable होनी चाहिए strong advice logical inference etc your first example is student must come in uniform compulsion कीगी है स्कूल में कि students को या फिक कॉलेज में कि students को uniform में ही आना चाहिए your second example is you are getting late you must hire a taxi उन्होंने advice दी है कि आप बहुत लेट हो रहे हो तो आपको एक taxi को hire करना चाहिए after a long walk you must feel tired यहां पर उन्होंने strong poverty दी है कि यहां पर इस चीज की inexilability है कि अगर वो long walk करेंगे that means वो 100% से 99% हो सकता है बट वो tired उनके possibility है कि वो tired जरूर feel करेंगे यहां पर किसी चीज के ना होने की ना होने की जो होती है वो नकजीलिबल होती है यह चीज अगर वो walk करेंगे तो वो tired जरूर feel करेंगे that means जो ना होने की possibility है वो नकजीलिबल होगी you must complete your school work before going to play उन्होंने हो सकता है कि किसी teacher ने किसी student को order दिया हो किसी parents ने अपने बच्चे को order दिया हो कि आपको खेलने जाने से पहले school का work करना चाहिए that is also a type of advice Sita is very good in study she must get higher marks in class यहां पे logical inference है कि वो बहुत अच्छी है study में तो वो जरूर जो marks है class में अच्छे get कर लेगी that means उसे करने चाहिए there is a different condition for must not यहां पे जो must not है वो easily use नहीं होता है जैसे हमने बहुत से पीछे वाले modals में किया है that in the negative form shall is used in negative form shall not will is used in negative form will not but here is a some condition to use the must not must not is used in the following sentence for probation किसी चीज को अगर किसी चीज के लिए मना किया जाता है प्रहबिट किया जाता है you must not walk in the middle of the road कि आपको road की middle में walk नहीं करनी चाहिए यह उन्हें मना किया गया यह probation किसी एक person के लिए नहीं है यह every person जो की जीवित है that means कोई भी इंसान हर किसी के लिए यह probation है कि उन्हें road के middle में walk नहीं करनी चाहिए there is no parking so you must not park your car here अगर किसी जगह पर parking नहीं है तो वहां पर कोई भी अपनी car या कोई भी अपना vehicle पार्क नहीं कर सकता है that is also a type of probation so यहां पर कोई parking नहीं है आपको अपनी car यहां पर पार्क नहीं करनी चाहिए for giving advice the second condition is for giving advice in negative as order and warning के लिए अगर किसी को negative form में advice दी जाए you must not sit here कि आप यहां पर नहीं बैठ सकते यहां पर कोई भी ऐसा place है वहां पर लोग नहीं बैठ सकते तो उनके लिए उन्होंने negative form में उन्हें order दिया है या फिर warning दिया that you must not sit here your tenth modal is use of out to it is used to express moral obligation or probability out to का use बहुत कम किया जाता है और यहां पर सिफ two conditions के लिए out to का use किया जाता है that is moral obligation or probability and out to has the same form in past, present and future that means जैसे हमने will के लिए would use किया था past form में shall के लिए should use किया था may के लिए might use किया था but जो out to है वो past, present and future तीनों जो हमारे forms है उसमें same use होगा and here's some examples to express out to you out to walk every morning यहां पर moral obligation है कि आपको morning walk हमेशा करनी चाहिए we can also use here should यहां पर should be use किया जा सकता है you should walk every morning but यहां पर moral obligation है so we also can use out to as a place of should this exam out to be very easy यहां पर उनकी एक probability है कि यह exam हो सकता है कि बहुत जादा easy हो student your modals are done and I think that you should have book of your grammar English grammar book and if there are some exercise in your book you should try to do it by yourself okay thank you students you अ ol अ कब्स कब्स